नमस्कार, स्वागत है आपका लोकसभा टीवी पर। मैं हूँ मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम लोकमंच। कुछ तारीखें अपने साथ इतिहास लेकर आती हैं। 13 दिसंबर 2001 की तारीख भी अपने साथ एक काला अध्याय इतिहास में दर्ज कराने आई थी, जब लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर यानी संसद भवन पर आतंकी हमला हुआ। पूरा देश भौचक था कि आखिर संसद भवन पर हमला कैसे हो सकता है, लेकिन यह हमला सच था। संसद परिसर के अंदर मौजूद सुरक्षाकर्मियों ने अचानक हुए हमले का बड़ी वीरता से सामना किया। लोकतंत्र के इस मंदिर पर कोई आंच ना आए, कोई आतंकवादी संसद भवन के भीतर घुस ना जाए। हथियारों और विस्फोटक सामग्री से लैस आतंकवादियों को संसद भवन में घुसने देने से रोकने के लिए जवानों ने, संसद भवन के सुरक्षा कर्मियों ने अपनी जान की बाजी लगा दी, अपना बलिदान दिया, सर्वोच्च बलिदान दिया। सुरक्षा कर्मियों ने बड़ी ही वीरता से सभी आतंकियों को मार गिराया। आतंकियों का सामना करते हुए दिल्ली पुलिस के और संसद सेवा सुरक्षा के दो जवान शहीद हो गए उसमें, और तभी से 13 दिसंबर 2001 को हर साल उन शहीदों को याद किया जाता है, देश उन्हें श्रद्धांजलि देता है। आज अपने इस कार्यक्रम में हम आतंकवाद पे ही चर्चा करेंगे। संसद भवन पर हुए इस हमले और आतंकवाद को लेकर अपने इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे और इस चर्चा में भाग लेने के लिए तीन खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में हैं। BITTA जी हैं, M.S.BITTA हैं, जो आतंकवाद को लेकर लगातार देश में मुहिम चलाते रहते हैं। उन्होंने एक संगठन भी बना रखा है आतंकवाद विरोधी फ्रंट करके, जिसके बैनर तले वो शहीदों का अधिकारों की बात उठाते हैं, उनके हक के लिए लड़ते हैं, आतंकवाद के खिलाफ आवाज को बुलंद करते हैं। वरिष्ठ पत्रकार राकेश आर्या जी हमारे साथ हैं, जिन्होंने संसद भवन के पे जब हमला हुआ था उस समय वो संसद भवन में ही थे। आशुतोष झा दैनिक जागरण से हैं, वो भी संसद भवन पे हमले के समय संसद में ही मौजूद थे। आप तीनों का स्वागत है। लेकिन चर्चा पे जाने से पहले देख लेते हैं एक रिपोर्ट।
संसद में शीतकालीन सत्र चल रहा था। तेरह दिसंबर 2001 की सुबह मंत्री और सांसद अपनी अपनी तैयारी के साथ पहुँच रहे थे। सत्ता पक्ष और विपक्ष के पास अपने अपने मुद्दे थे। सब कुछ सामान्य चल रहा था कि अचानक संसद परिसर में भागदौड़ शुरू हो। संसद पर आतंकी हमला हो चुका था। आतंकी लगातार फायरिंग करने लगे। अपनी अपनी जगह मुस्तैद सुरक्षा बलों ने मोर्चा लेना शुरू कर दिया। वहाँ मौजूद लोगों की जान बचाने के लिए जवानों ने जान की बाजी लगा दी। किसी ने खुले में मुकाबला किया तो किसी ने युद्ध मैदान में रणनीति बदलकर। इस दौरान आतंकियों की फायरिंग जारी थी। वैसे ही जैसे हर बार वो निर्दोषों को निशाना बनाने के लिए करते थे। बर्बर आतंकियों ने कई लोगों को निशाना बनाया। आतंकियों से लोहा लेते हुए दिल्ली पुलिस के पाँच जवान शहीद हो गए। सीआरपीएफ की महिला कांस्टेबल कमलेश कुमारी और संसद के दो गार्ड भी शहीद हुए। इस हमले में कुल मिलाकर 16 जवान घायल हुए। संसद पर हमला करने के लिए पाँच आतंकी सफेद एम्बेसडर कार में आए थे। इन आतंकियों की कार से 30 किलो आरडीएक्स भी बरामद हुआ था।
13 दिसंबर 2001 को संसद भवन पर यह हमला दरअसल संसद भवन पर हमला नहीं था, बल्कि लोकतंत्र पर हमला था। उन लोगों पर हमला था जो लोकतंत्र में विश्वास करते हैं। BITTA जी, संसद भवन पर जो हमला हुआ था, आपने भी उसको देखा होगा, क्या कहना है आप?
जब संसद भवन में हमला हुआ था तो मेरी कोठी सामने है, चौदह ताल कटोरा रोड। जब टीवी में मैं हमला देख रहा था, मैं सोच नहीं सकता था कि संसद भवन में ऐसा हमला हो सकता है। पर हाँ, आज से उससे छः महीने पहले, क्योंकि मेरा निकलना आना जाना इधर रहता था, जो संसद भवन की सुरक्षा थी वो सुरक्षा मेरी सोच के मुताबिक सही नहीं थी। गेट खुले थे, ऊपर पूरी सुरक्षा पूरी जो होनी चाहिए वो नहीं थी। अब मैं क्या किसी को कहता, जो सोचा था वो हुआ, पर मैं अपने घर में टिका नहीं। जैसे भी था मैं उठा, अपना कर्तव्य पूरा किया, अपनी बंदूक निकाली जो मेरी लाइसेंसी बंदूक थी, और निकलने लगा बाहर। और मेरे पुलिस के जवानों ने रोका, बाहर नहीं जा सकते। मैं कहा ये मौका, ये मौका देश का सवाल है, अगर कोई आतंकवादी इधर आ गए तो हम उसका जवाब देंगे। खैर, हम ब्लड देना था दिया, हम इधर नहीं जा पाए। सवाल सबसे बड़ा ये है, इतना बड़ा हिंदुस्तान के लोकतंत्र पे हमला, संविधान के मंदिर के ऊपर इतना बड़ा हमला, ये कैसे हो गया? और उसके बाद जो परिवारों को कठिनाइयां आई उसको सिर्फ मैं ही जानता हूं।
जी।
दस परिवार वो थे, ग्यारहवां उनका मेंबर मैं था। हमने उनको पेट्रोल पंप दिलाने के लिए, उनके बच्चों की नौकरी लगवाने के लिए अफजल को फांसी दिलाने के लिए हमें कितना संघर्ष करना पड़ा परिवारों के साथ। जिन पॉलिटिकल पार्टियों के नेताओं को बचाने के लिए उन जवानों ने अपने जीवन की कुर्बानी दे डाली, संसद भवन के संविधान के इस मंदिर को बचा दिया, लोकतंत्र के मंदिर को बचा दिया, पर उनको धर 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 भटकना पड़ा।
जी। जी।
अब जाके कई सालों के बाद वो सेटल्ड हुए हैं। पर क्या ये बहुत बड़ा प्रश्न और बहुत बड़ा सवाल है, क्या अभी भी हम संसद भवन में सुरक्षित हैं? जिस तरीके से मिस्टर मान ने संसद भवन में जाकर के संसद भवन की सारी सुरक्षा को लेकर के सोशल मीडिया में लीक किया और वो पाकिस्तान आईएस तक भी पहुंच चुकी होगी, नक्सलाइटों तक भी वो सारी उसकी पहुंच चुकी होगी सोशल मीडिया के द्वारा, क्या हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है? क्या संसद में बैठे हुए जो ऐसे जिम्मेदार लोग हैं जो शपथ लेते हैं, देश की रक्षा की शपथ लेते हैं, उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि जहां इतना बड़ा हमला हो चुका है उसकी पूरी मूवी बना करके सोशल मीडिया में डालना और फिर एक बहुत बड़ा खतरा पैदा करना, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न और बहुत बड़ा सवाल।
जी नहीं, बिल्कुल है, संसद ने उसे गंभीरता से लिया भी लिया भी है और मान जी के खिलाफ कार्रवाई भी की गई है। राकेश आर्य जी, आप कैसे देखते हैं तेरह दिसंबर 2001 की इस घटना को?
देखिए, बड़ा हमला था, एक सोची समझी रणनीति के तहत हमला किया गया। पाकिस्तान की जो एक साजिश थी, हालांकि हमारे बहादुर जवानों ने, सुरक्षाकर्मियों ने उसको विफल किया, लेकिन इसमें मेरा कहना है कि हमको इस प्रकार की घटनाओं का जो तात्कालिक निर्णय करना चाहिए उसे इतना विलंबित कर देते हैं जिससे उसका पूरा संदेश ही डाइल्यूट हो जाए।
जी।
आतंकवादी हमला 2001 में होता है और हम 2012-13 तक अफजल गुरु को फांसी दे पाते हैं और उसमें भी ताकतें इस बात में लगी रहती हैं, कोशिश करती रहती हैं कि अफजल गुरु को फांसी न दी जाए, जबकि इस पूरे घटनाक्रम का मास्टरमाइंड वो था।
जी।
मुझे लगता है इस देश में एक स्वर में इस प्रकार की घटनाओं का विरोधाभास कहीं होना ही नहीं चाहिए और जहां विरोधाभास होता है इसका मतलब वो देश के साथ नहीं है। ऐसे लोगों को भी बेनकाब करना चाहिए और फास्ट ट्रैक के माध्यम से आतंकवाद की कोई भी घटना हो, फास्ट ट्रैक के माध्यम से उसे एक साल के अंदर, डेढ़ साल के अंदर निपटा करके तभी कड़ा संदेश जाएगा, तभी आतंकवादियों को लगेगा कि अब इस देश में जीरो टॉलरेंस की कोई एक नई परिभाषा आई है।
जी। जी।
जीरो टॉलरेंस का मतलब तेरह साल लग जाए ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी। तेरह दिसंबर जिस दिन यह घटना घटी, आशुतोष जी आप उस दिन मेरे साथ ही संसद भवन में थे, आपका क्या कहना है इस घटना?
जी। देखिए, अभी बिट्टा साहब ने भी बात की, राकेश जी ने भी बात की, दोनों सही बातें हैं और दोनों को एकदम होलिस्टिक रूप में देखना चाहिए अगर हम आतंकवाद पे चर्चा करते हैं। एक बात यह कि वो काला दिवस था, जैसा आपने इंट्रोडक्शन में कहा, हाँ बिल्कुल काला दिवस था, क्योंकि संसद पर अटैक लोकतंत्र पर अटैक है।
वहाँ हुआ, ठीक है, हमारे सुरक्षा कर्मियों ने बहुत वीरता से मुकाबला किया, सबको मार गिराया, संसद को बचा लिया, कोई बहुत बड़ी क्षति नहीं हुई, देश की छवि को बहुत बड़ा नुकसान नहीं हुआ। लेकिन उस काला दिवस के साथ क्या वो आंख खोलने वाला दिन हम उसको नहीं मान सकते? केवल काला दिवस बोल के हम उसको एक बार मान लें कि ठीक है काला दिवस है और शहीदों को श्रद्धांजलि दे दें, लेकिन क्या हम अपनी जिम्मेदारी को उसके बाद पहचान पाए? हमारी जिम्मेदारी क्या होती है हर नागरिक की, और ख़ास तौर से सांसद की, जैसे कि अभी बिट्टा साहब ने कहा, जो कि रोज यहाँ आते हैं, उसकी जिम्मेदारी क्या होती है? वो जिम्मेदारी के लिए आंख खोलने वाला वो दिन था, हम ऐसा नहीं मान सकते हैं कि हर नागरिक को समझना होगा कि देश में कोई भी आतंक फैलाने आ रहा है, कोई भी अत्याचार करने आ रहा है, कुछ इस तरीके का काम करने आ रहा है, तो मिलकर मुकाबला करना है, न कि उसमें अपने अपने पर्सनल व्यू पॉइंट से कहीं ना कहीं लाभ उठाने की कोशिश देखें।
जी।
एक तो वो, और जैसा राकेश जी ने कहा कि अगर हम, जैसा कि दूसरे दिन आप, आप जानते हैं मनोज जी, दूसरे दिन फिर से पार्लियामेंट सदन की बैठक हुई सुबह सुबह, ये दिखाने के लिए कि हम आतंकवाद के सामने नहीं झुकेंगे, ये दिखाने के लिए, ये संकल्प दिखाने के लिए था कि भारत वैसा देश नहीं है जो झुकेगा।
जी। जी।
ठीक है, भारत नहीं झुकेगा, बिल्कुल नहीं झुकेगा, लेकिन अगर तेरह साल चौदह साल ऐसे आतंकवादी को सजा देने में लग जाएं जिसने पार्लियामेंट पे अटैक करवाया हो, तो क्या ये मानेंगे कि हम बहुत सख्त हैं आतंकवाद के लिए?
जी।
हमें उस लेवल पे भी सख्ती दिखानी पड़ेगी कि अगर ऐसा काम होता है तो हम तत्काल एक्शन लें।
जी जी BITTA जी, जैसा आपने पहले कहा, राकेश जी, आशुतोष ने भी इस बात को उठाया, अफजल गुरु का जो मामला है, संसद भवन पर जब हमला हुआ, 12-13 साल लग गए उस प्रक्रिया में। एक वो उदाहरण है देश के सामने कि अफजल गुरु के ऊपर जो राजनीति हुई, आ, कानून।
एक बात मैं बात टोक रहा हूं आपकी, क्योंकि सारे केस को परिवारों के साथ हम लड़े, इसका राजनीतिकरण हमने नहीं होने दिया।
जी जी। जी।
बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सीपीएम, ये परिवार और हम थे, हम किसी पार्टी के बैनर पे ना खड़े हुए, ना कभी होना था। सवाल सबसे बड़ा ये है कि आतंकवाद के मुद्दे पे राजनीति क्यों, फांसी के मुद्दे पे राजनीति क्यों, बुल्लर के मुद्दे पे राजनीति क्यों, अफजल के मुद्दे पे राजनीति क्यों, कसाब के मुद्दे पे राजनीति क्यों, मेमन के मुद्दे पे राजनीति क्यों?
जी, मैं इसी इसी बात को आपसे जानना चाह रहा हूं।
मैं मैं वही कह रहा हूं, सिख को फांसी होती जिसने मेरे पे ब्लास्ट किया, पांच रायसीना रोड पे पैंतीस लोग मारे गए, तो सिख वोट टूट जाता है।
जी
अफजल को फांसी होती, कसाब को होती है, मेमन को होती है, तो मुस्लिम वोट टूट जाता है। क्या देश बड़ा नहीं है? क्या संसद बहुत बड़ी हमारे लिए हमारे लिए संविधान का मंदिर नहीं है?
आतंकवाद के मुद्दे पे सबसे बड़ी समस्या है, हम पॉलिटिशियन लोग वोट बैंक की पॉलिटिक्स करते हैं, तभी जाके ये पार्लियामेंट के बाद छब्बीस ग्यारह की घटना होती है, दीनानगर की घटना होती है, पठानकोट की घटना होती है। और अफजल के मामले में फाइल तेरह साल, जैसे साहब ने बताया, तेरह साल पांच किलोमीटर के दायरे में घूमती रहती है। Chief minister, home minister, law ministry, Rashtrapati Bhavan. तो क्या आतंकवाद के खिलाफ हम पॉलिटिशियन सिंसियर हैं? हम पार्लियामेंट के अंदर नोटबंदी पे एक हैं, वोटबंदी पे एक हैं, बंद के ऊपर एक हैं, पर आतंकवाद के ऊपर, जवानों की शहादत के ऊपर हम एक नहीं हैं। क्या किसी भी नेता ने उस वक्त, सोशल ऑर्गेनाइजेशन ने, क्या किसी परिवार के मेंबर को जो शहीद हो गए पार्लियामेंट के अंदर पूछिए, गवाह हैं, क्या एक भी उनके पास गया आपके बच्चे कैसे हैं, आपके, आप जॉब कैसे करेंगे, शादियां, कोई पूछने वाला नहीं है। ये टोटल एक vote bank politics, publicity politics. आज क्या है? आज संसद भवन में श्रद्धांजलि है, उनकी फोटो निकालो और श्रद्धांजलि उनको दे दो और चला गया। समाज को, समाज को हमें बताना है कि समाज को बताना है ये वो जवान थे जिन्होंने मातृभूमि की रक्षा के लिए कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम, सीपीआई सब नेताओं को बचा दिया। इसको देख करके हमें नौजवान पीढ़ी को प्रेरणा लेनी है। आप भी जब फोर्सेस में जाएंगे, आपके लिए सबसे पहला मकसद होगा मातृभूमि की आजादी की रक्षा।
जी।
आज कहां है वो दिन? मैं आपका शुक्रगुजार हूं, मैं लोकसभा चैनल का शुक्रगुजार हूं कि आपने इस चीज की पहल की है।
जी जी जी। BITTA जी, जैसा आपने कहा, संसद से तो हमेशा ही एक स्वर में आवाज जाती है। संसद में जब संसद चलती है तो संसद ने 2000 में जब यह हमला हुआ था एक में, तब भी यह संकल्प लिया था आतंकवाद से लड़ने का। राकेश जी, जिस तरह BITTA जी ने इशारा किया कि चाहे मेनन का मामला हो, चाहे अफजल गुरु का मामला हो, चाहे कसाब का मामला हो, उसका महिमा मंडन इस आधार पर क्यों होता है कि वो फलाने धर्म का या फलाने धर्म का, जिसकी तरफ BITTA जी इशारा कर रहे हैं।
देखो, मेरा, मेरा साफ कहना है, आतंकवादी किसी भी धर्म का हो, किसी भी मत को मानने वाला हो, अगर वो आतंकवादी है, भारत की तरफ आंख उठाकर देखने वाला है, तो उसके साथ कोई रहम, कोई नरमी नहीं बरती जानी चाहिए। अफजल गुरु को यह भान कैसे हुआ कि मुझे फांसी नहीं होगी? क्योंकि इस देश के न्यायिक सिस्टम की व्यवस्था, पॉलिटिकल सिस्टम की व्यवस्था, यहाँ के समाज की व्यवस्था ने उसको इतना मजबूत कर दिया कि मुझे फांसी हो नहीं सकती, और वो इसी आधार पर दया याचिका लगाता है। उसने खुद कहा अफजल गुरु ने कि नहीं, मुझे फांसी नहीं होगी, क्योंकि उसको पता था कि हमारा भारत बटा हुआ है, धर्म के नाम पर, समाज के नाम पर, वोट के नाम पर, राजनीतिक दल के नाम पर, भारत की अस्मिता के नाम पर यूनाइट कहाँ है?
एक दिन की हम यू, अपनी यूनिटी संसद में दिखाते हैं, लेकिन उसके बाद चिंता, जैसे BITTA जी ने कहा वोट की चिंता होती है तो हम फिर छोटे छोटे फिलर भेजते हैं। देश के वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कहा कि अफजल गुरु को न्याय नहीं मिला। कितना बड़ा अपमान है।
जी BITTA जी कुछ कहना चाह रहे हैं?
अब देखिए, हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर रहे, आपको मैं आज अगर आप हैरान होंगे, जब अफजल की फांसी के मुद्दे को हम उठा रहे थे, परिवारों के साथ सेशन चल रहा था, मेडल लुटाने अब्दुल कलाम जी को लेके जा रहे थे, आप हैरान होंगे कि पांच दिन पहले कोई बड़े आईबी के सीनियर ऑफिसर आते, आप मत मेडल उठाइए। मैं कहा क्यों? आपकी सुरक्षा हट जाएगी, 93 की तरह मारे जाओगे। मैं कहा मरना कबूल है, पर जिन जवानों ने हमारे सब हिंदुस्तान के संविधान को, मंदिर को बचाया है, हैं?
नहीं, ये कब की बात ये कब की बात है? कब की बात बता रहे हैं आप?
जो जब हम अफजल को फांसी का फैसला नहीं हो रहा था, हम मेडल उठाने गए थे और सेशन चल रहा था, इन्हीं दिनों की बात है। हमें थ्रेट नहीं, एक मिनट, हमें थ्रेट आता है, हमने नहीं, ये संविधान के मंदिर का सवाल है, ये सारी पॉलिटिकल पार्टी के नेताओं को इन्होंने बचाया।
जी, कौन?
हमारी सुरक्षा हटा दो या हमारी कोठी ले लो, मरना कबूल है पर शहीदों के लिए खड़े हैं, खड़े थे और हमेशा खड़े रहेंगे।
जी जी
आखिर में हमें कामयाबी मिली, पर कामयाबी हमें तब मिली, दस परिवार वो थे, एक परिवार का मेंबर मैं था, कोई पॉलिटिकल सपोर्ट नहीं थी, सिर्फ संघर्ष था, हमने किया और उसको फांसी को भी तेरह साल लगे।
उस समय केंद्र में यूपीए की सरकार थी, मनमोहन जी प्रधानमंत्री थे, BITTA जी जब वो बता रहे हैं, उसी समय की मैं ये बात बता रहा हूं कि उस सरकार में भी विरोधाभासी बयान कि एक तरफ चिदम्बरम जी कह रहे हैं कि न्याय नहीं मिला उसे, इससे क्या संदेश जाता है?
जी राकेश जी,
जिस व्यक्ति ने पूरा संसद पर हमले का ताना बाना बुना और उसको आप कह रहे हैं न्याय नहीं मिला है, उसको अभी जिंदा देखना चाहते हैं लोग। मतलब मैं शुक्रगुजार हूं कि राष्ट्रपति जी ने उस दया याचिका को खारिज किया। एक अगर शायद जो ताकतें इस देश में काम कर रही थी वो एक दबाव बनाने का काम कर रही थी कि अफजल गुरु को फांसी ना हो।
जी।
कितना गलत संदेश जाता कि आतंकवादी जो भारत की संसद पर हमला करता है, इस देश पर हमला करता है और इसके बावजूद खुला घूम रहा है, फिर आप जीरो टॉलरेंस की कैसे बात करते हैं? पर राष्ट्रपति जी ने उस पर दया याचिका को खारिज किया और आखिर उसको अंततः वही परिणाम मिला जो होना था।
जी।
पर मेरा कहना है कि इस देश में आतंकवाद के नाम पर, भाषा के, आतंकवादियों को बचाने के नाम पर ये स्वर क्यों दिखाई देते हैं? क्या उन लोगों को नहीं पता है कि हम क्या कर रहे हैं? जेएनयू में कभी अफजल गुरु के लिए मातम मनाया जाता है, कभी जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। मुझे लगता है इस देश में नेशनल स्पिरिट को और आगे ले जाने की जरूरत है।
आशु, आशु, आशुतोष जी, BITTA जी ने, राकेश आर्य जी ने राजनीतिक सिस्टम, कोर्ट, उस सब पे बातें अपनी भी रखी, अपने विचार रखे। कहीं ना कहीं सवाल मीडिया की भूमिका का भी आता है, वो चाहे याकूब की फांसी का सवाल हो या अफजल गुरु का बात हो, तो मीडिया जिस तरह से कुछ चीजों का महिमा मंडन होता है उसको लेके भी सवाल उठते हैं। आपके क्या कहें?
देखिए मनोज जी, मेरा मानना है कि कई लेवल पर सुधार की ज़रूरत है। हम पॉलिटिशियंस को तो ठीक है आलोचना करते हैं और आलोचना करनी भी चाहिए क्योंकि सब कुछ डिसाइड वो करते हैं, नीति वो तय करते हैं, तो उनकी आलोचना तो होनी चाहिए। समाज के लेवल पे भी बदलाव की ज़रूरत है, क्योंकि हम देखते हैं, और चूंकि मीडिया मीडिया समाज का ही एक हिस्सा है, उसी को प्रतिबिंबित करता है मीडिया भी। ये भी बहुत लेवल पर, खास तौर से इंडिया में ये हम लोग महसूस कर सकते हैं कि किसी न किसी पॉलिटिकल विचारधारा से प्रेरित है। समाज का भी कई हिस्सा बटा हुआ है। अगर ऐसा नहीं होता तो ऐसा क्यों है कि जो लोग महिमा मंडन करते हैं, जो लोग ये बोलते हैं कि अफजल गुरु को न्याय नहीं मिला, जो लोग ये बोलते हैं कि भाई कसाब की और सुनवाई होनी चाहिए इतने लंबे समय के बावजूद और उसको एक मौका देना चाहिए, जो लोग ये बोलते हैं कि नहीं राष्ट्रपति को दया याचिका पर मंजूरी दे देनी चाहिए, समाज उसका बहिष्कार क्यों नहीं करता है?
जी।
तो समाज में भी बदलाव की जरूरत है।
जी।
मीडिया, आपने बहुत सही कहा, क्योंकि मीडिया प्रभावित करता है समाज के एक बड़े हिस्से को, और मीडिया इससे ग्रसित है, इस विचारधारा से बटा हुआ है।
जी।
वो निष्पक्ष जहां होने की जरूरत है, जो कि मीडिया की मुख्य भूमिका है कि वो निष्पक्ष होकर के हर चीज पर आ, सामने रखे कि क्या है, दृष्टिकोण रखे। वो प्रभावित होकर कभी-कभी मायोपिक व्यू होता है, कभी कई बार आप देखेंगे, आ, जिसकी आलोचना मैं तो करता ही हूं, मुझे लगता है हर कोई करेंगे, इसमें बहुत बड़ी सुधार की जरूरत है। और तीसरा, कोर्ट की बात है कि हमने, अब आप कहेंगे कि हमारे यहाँ नियम है, प्रावधान है कि उसको न्याय मिले तो उसके लिए वो कोर्ट जाएगा, दोबारा सुनवाई के लिए अपील करेगा हायर कोर्ट्स में, राष्ट्र लास्ट में राष्ट्रपति के पास जाएगा। एक बार राष्ट्रपति खारिज कर दें तो एक बार फिर से कर सकता है वो कि आप एक बार फिर देख लीजिए। लेकिन संसद तो, संसद के पास तो अधिकार है ना, संसद कोई कानून ऐसा क्यों नहीं बनाता है कि आतंकवाद से जुड़े मुद्दे हैं तो उस पर त्वरित कार्रवाई होगी, एक साल के अंदर हम फैसला करेंगे।
जी। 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 BITTA जी, मैं आपके पास आता हूं। पहले राकेश आर्य जी से ही इस मीडिया की भूमिका पर मैं सवाल पूछ लूं। आशुतोष जी, मैंने सवाल ये इसलिए उठाया कि चाहे मुंबई पे जो हमला हुआ उसकी बात हो, कुछ नियम कायदे कानून बनाए गए थे, क्योंकि हम लोग नियम कायदे कानून की बात राजनेताओं, पॉलिटिकल सिस्टम, जुडिशरी उस पर तो कर रहे हैं, लेकिन अभी जब हमला हुआ पठानकोट वाले दूसरे हुए, उसमें भी मीडिया की भूमिका को लेकर सवाल उठे, एक चैनल को लेकर कार्रवाई की बात भी हुई। तो जो मीडिया का सवाल है, मीडिया की जो भूमिका है उस पर।
देखिए, मी, मीडिया में मीडिया को एक दायरे में रह करके उसको भी राष्ट्रहित, राष्ट्रधर्म को तो समझना चाहिए। देखिए, जहां तक मीडिया की भूमिका है, मैं उस परिप्रेक्ष्य में नहीं जा रहा, मैं आतंकवाद को रिलेटेड जो घटनाएं हैं उसमें मीडिया को एक संयम का परिचय तो देना ही चाहिए। लेकिन जहां बात इस बात की हो कि छोटी छोटी घटनाओं पे महिलाएं कैंडल लेकर के आएं, प्रदर्शन करें, उसका महिमा मंडन हो, वो ऐसे लगता है कि भारत में इससे बड़ी घटना कुछ हुई नहीं है और वो मीडिया में प्राइम टाइम में चले। लेकिन जब देश पर हमला हो, कुछ आतंकवादी घटनाएं हों और उन पर रवैया दूसरा रहे, तो तब मीडिया की भूमिका पर सवाल उठते हैं कि भाई क्यों पठानकोट की घटना हो या तब पाकिस्तान जिस तरीके से भारत में प्रायोजित आतंकवाद फैला रहा है, तो उस पर रवैया मीडिया का थोड़ा मुखर होना चाहिए और उस पर जवाब भी देना चाहिए और इसमें एक जन जागरण की भूमिका भी निभानी चाहिए।
जी।
क्यों आज केवल संसद में ही ये कार्यक्रम हुआ, श्रद्धांजलि का कार्यक्रम? लोगों ने सही, जिन्होंने अपनी जान देकर के इस देश को बचाने का काम किया, भारत के ऊपर एक बड़ा कलंक लगाने बचने का काम किया, कितने नेताओं की जान की रक्षा की उन लोगों ने, तो ये कार्यक्रम सिर्फ संसद के भवन के अंदर ही क्यों हुआ? मुझे लगता है इसे पूरे भारत, इसे समाज में जनजागृति का काम होना चाहिए।
जी
लोगों को लगे कि नहीं, ये आशुतोष जी ने कहा कि फीलिंग, राष्ट्रवाद की फीलिंग, आतंकवाद के खिलाफ लोगों की फीलिंग तब आएगी ना कि यह कार्यक्रम गांव-गांव में होते, मोहल्लों में होते और उनको लगता कि नहीं ये देश की संसद केवल ये पार्लियामेंट को नहीं बचाता, हमारी ग्राम सभा भी उसी तरीके से पार्लियामेंट है, तब एक नया वातावरण बनता।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी
मुझे लगता
जी जी BITTA जी,
अभी बहुत अच्छी बात की, एक साल के अंदर फैसला हो, ये कहा जन चेतना, शहादत, कुर्बानी, क्या ये संसद भवन के अंदर रह गई? अगर बाहर कोई व्यक्ति श्रद्धांजलि देना चाहता है तो वो कहां दे? मेरी डिमांड रही परिवारों के साथ अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री को कि संसद भवन में बाहर कोई भी चौराहा है, वहां इतनी नेताओं की तस्वीरें लगा रखी, वहां शहीदों का एक स्मारक बता दे, स्टूडेंट आए, बच्चे आए, श्रद्धांजलि दे ताकि उनका जज्बा बने। अरे इतने बड़े लोकतंत्र के मंदिर को बचा दिया, हम भी बड़े होकर कब फोर्सेज में जाएंगे, इसी तरह भारत माता की आजादी की रक्षा करेंगे। दूसरा सवाल मीडिया का, बड़ा हैरान होते हैं, सुबह हमारे जवान शहीद होते हो जाते हैं सीमाओं की रक्षा करते हुए, छब्बीस ग्यारह को पार्लियामेंट के अंदर शहीद हो जाते हैं और टेलीविजन के अंदर हम एक दूसरे से तू तू मैं मैं करते हैं। तेरे टाइम पे छब्बीस ग्यारह हुआ था, आपके टाइम पे पठानकोट की घटना हुई थी, आपके टाइम पे दीनानगर की घटना हुई थी, आपके टाइम पे पार्लियामेंट हुआ था, आपके टाइम पे कंधार की घटना हुई थी। वाह, लड़ने वाला जवान है, शहादत कुर्बानी देने वाला जवान है, और हम अपनी फोटो पॉलिटिक्स, मीडिया पॉलिटिक्स, हम पाकिस्तान को, आतंकवादियों को यह संदेश दे रहे हैं।
कि हम एक नहीं है, हमारे जवान शहीद कीजिए और रात को हमको देख के हंसिए। ये मीडिया का रोल होना चाहिए कि किस आदमी का उन्होंने इंटरव्यू लेना है। मैं जब भी आतंकवाद की घटना होती मैं देखता हूं ऐसी कई पार्टियों के नेताओं का इंटरव्यू लेके खड़ा कर देते हैं जो खुद चाहते थे कि अफजल को फांसी नहीं होनी चाहिए, मेमन को फांसी नहीं होनी चाहिए, बुल्लर को फांसी नहीं होनी चाहिए। बहुत बड़े प्रश्न और बहुत बड़े सवाल है। दूसरा, इनकी बात का जवाब देना चाहता हूं, बड़ा अच्छा सवाल किया। वाई आतंकवाद के केस क्यों सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जाएं, क्यों जजेस की सुरक्षा को खतरा पैदा हो, उनके बाद उनको कोई ना पूछे। आप एंटी TERRORIST मिलिट्री का कोर्ट क्यों नहीं गठन करते? साल के अंदर अंदर सजाए मौत या उम्र कैद एंटी TERRORIST मिलिट्री कोर्ट दे आतंकवादियों के केस।
जी
ये सुप्रीम कोर्ट नहीं जाने चाहिए, ये राष्ट्रपति जी के पास नहीं जाने चाहिए। हम पॉलिटिक्स करते हैं, हम वोट बैंक की राजनीति करते हैं, हम सत्ता कुर्सी की राजनीति करते हैं, उनसे अलग कर देना चाहिए आतंकवाद को। और इनका जो सवाल है, अरे क्या मजाक है, पार्लियामेंट में इतना बड़ा हमला, छब्बीस ग्यारह का इतना बड़ा हमला, हमने पार्लियामेंट के अंदर कैद करके रख दिया। हमने लोगों को क्यों नहीं जताया कि जवानों ने किस तरीके से हमारे पॉलिटिकल पार्टी के सब नेताओं को बचा दिया। यह बहुत बड़ा प्रश्न और बहुत बड़ा सवाल है समाज के सामने।
नहीं BITTA जी, आपका एक अपना सवाल हो सकता है, लेकिन संसद भवन में श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन इसीलिए होता है कि इस राष्ट्र को यह संदेश जाए कि आतंकवाद के प्रति सरकार कितनी गंभीर है, राजनेता संसद सदस्य कितने गंभीर हैं। इसीलिए इस तरह का कार्यक्रम संसद भवन में हर साल आयोजित होता है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन सहित तमाम केंद्रीय मंत्रियों ने और शहीदों के परिजनों ने आज श्रद्धांजलि अर्पित की। समय एक ब्रेक का है, ब्रेक के बाद लौटेंगे तो कुछ और सवालों पर चर्चा करेंगे। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम लोकमंच, और लोकमंच में आज हम चर्चा कर रहे हैं आतंकवाद पर, संसद भवन पर हुए हमले की। आशुतोष जी, ब्रेक पर जाने से पहले हम लोग चर्चा कर रहे थे मीडिया की भूमिका पर। उसी से जुड़ा सवाल अक्सर आता है, अभिव्यक्ति की आज़ादी। मैं ये शब्द इसलिए उठा रहा हूं इस चर्चा में क्योंकि इन शब्दों को लेकर कहीं ना कहीं एक राजनीति होती है या कुछ बचाने की कोशिश होती है। अभिव्यक्ति की आज़ादी, मानवाधिकार, ये जो शब्द हैं उसमें आतंकवाद की जो घटना है उसमें ये शब्द कहां आ जाते हैं? क्या एक आतंकवादी जो निर्दोषों को मारता है उसके लिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो सकती है? मानवाधिकार की बात हो सकती है? क्या जो जवान शहीद होते हैं या जो निर्दोष मारे जाते हैं उनका मानवाधिकार की बात कौन करेगा? जी,
आपने बिल्कुल सही कहा। पहली बात तो जो लोग ऐसा सवाल उठाते हैं आतंकवादियों के लिए या आतंकवादियों को बचाने वालों के लिए जो उठाते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, बोलने की आज़ादी है इन्हें, पहली बात तो मुझे नहीं लगता कि वो संविधान की भावना को समझते भी हैं। स्वतंत्रता क्या है?
जैसे जेएनयू की बात कही राकेश जी ने कि अफजल गुरु को लेके जेएनयू में कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, ये कौन सी अभिव्यक्ति की आजादी है?
हाँ, तो वही वही मैं बोल रहा हूं कि ये जो लोग इस तरीके से आज़ादी की बात करते हैं और बोलते हैं कि ये हमारा मूलभूत अधिकार है, वो समझते ही नहीं है संविधान को। और सॉरी, संसद में बैठने वाले लोग भी ऐसे कई लोग हैं जो संविधान को नहीं जानते हैं और समझते तो बिल्कुल नहीं है, भावना तो बिल्कुल भी नहीं समझते कि संविधान की भावना क्या है। आज़ादी का मतलब क्या? आज़ादी का मतलब ये कि हम किसी का गला दबा दें? आज़ादी का मतलब ये कि हम किसी को गाली दे दें? आज़ादी का मतलब ये कि हम कुछ भी कर सकते हैं सामने। आज़ादी वो है जो आप एक सीमा में रहते हुए इस लेवल तक करें कि दूसरों की आज़ादी पर प्रहार ना हो।
जी,
आतंकवादी क्या कर रहे हैं? उन्हें क्या गोली मारने की आज़ादी मिली थी जो हम आप उनका बचाव करने आएंगे? उन्होंने अपराध किया, अब आप उनका बचाव कर दोगुना अपराध कर रहे हैं। आज़ादी उनकी नहीं थी, आज़ादी उनकी थी जो बॉम्बे में ट्रेन पर बैठकर सुबह सुबह जा रहे थे अपनी नौकरी के लिए। आज़ादी उनकी थी जो यहाँ पर जिस दिन संसद पर अटैक हुआ, सारे सांसद भी आए थे, बाहर सुरक्षाकर्मी भी खड़े थे, वो भी अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए आज़ाद थे, लेकिन एक लिमिट तक। उसकी आज़ादी को तो आपने छेड़ दिया, आकर गोलियों की बौछार कर दी।
जी,
हमारे 10-12 सुरक्षाकर्मी शहीद हो गए, एक मीडिया के हमारे भाई भी थे, फोटोग्राफर थे, वो भी शहीद हो गए।
जी,
आपने उनकी आज़ादी का हनन किया, आपने लोकतंत्र का हनन किया, और हम आ रहे हैं आपका बचाव करने।
जी। राकेश जी, आपने पहले इस विषय को उठाया कि अफजल गुरु के मामले को लेके जो संसद भवन पे हमला हुआ, उसका जो मास्टरमाइंड था, उसे लेके अक्सर जेएनयू में कार्यक्रम जैसे इस तरह के कई कार्यक्रम आयोजित होते हैं, अफजल गुरु के समर्थन में बातें होती हैं और उसे अभिव्यक्ति की आजादी का नाम दिया जाता है।
संसद पर हमला हो और उसके मास्टरमाइंड को आप शहीद कहें, ये कहाँ की अभिव्यक्ति है? ये कहाँ का अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है? उनके लिए वो शहीद हैं। भाई कोई मुझे बताए किस किताब में लिखा है कि जिस लोकतंत्र के मंदिर को उड़ाने का, यहाँ भारत की अस्मिता को मतलब तहस नहस करने का जिसने ताना बाना बुना हो, उसको आप इस देश में शहीद घोषित करने का काम करेंगे। ये कहाँ की नैतिकता है? और मुझे लगता है हमारे समाज में भी थोड़ी इसकी गिरावट है, ऐसे लोगों को बेनकाब करना भी चाहिए, जवाब भी देना चाहिए कि भाई चाहे जेएनयू हो या कोई भी इजारा हो, एजुकेशन के लिए बनाया गया है, ना कि राजनीति के लिए अखाड़ा बनाया गया है।
जी।
राजनीति करनी आइए मैदान में, लेकिन जहां शैक्षणिक संस्थान है वहां इस प्रकार का विष समाज में घोलने का काम कम से कम नहीं होना चाहिए
जी, अभिव्यक्ति की आजादी तो कम से कम नहीं होना चाहिए।
और नहीं होना चाहिए।
BITTA जी, आप लगातार आतंकवाद के इस मुद्दे के खिलाफ लड़ते रहे हैं, खुद भी आतंकवाद से आप प्रभावित भी हुए और शहीद परिवारों के भी अधिकारों की आप बात करते हैं। अक्सर मानवाधिकार की बात की जाती है कि खासतौर से कश्मीर घाटी में जो कुछ होता है, अगर सेना कार्रवाई नहीं करे तब भी सवाल उठता है कि सेना कार्रवाई क्यों नहीं करती, सुरक्षा बल कार्रवाई क्यों नहीं करते। जब वो कार्रवाई करते हैं और आतंकवादी उन पे हमला करते हैं, जब उस काउंटर में वो आतंकवादियों को मारते हैं, तब मानवाधिकार का सवाल खड़ा किया जाता है। ये मानवाधिकार रूपी जो सवाल है, आतंकवाद में इसकी क्या जगह है? या ये मानवाधिकार सिर्फ आतंकवादियों के लिए बात होगी?
मानव मानव अधिक मानव अधिकार संगठन होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। जो पंजाब की लड़ाई से लेके नक्सलाइटों की लड़ाई से लेके जम्मू कश्मीर की लड़ाई को देख के, उनके परिवारों को देख के, शहीदों को देख करके, जो हमारे साथ जवान आधे आधे शरीर उड़ गए, उन करके देख करके मैं मानव अधिकार संगठनों को एक सवाल पूछना चाहता हूं।
जी,
अगर आप किसी भी शहीद परिवार के घर में गए हैं, अगर पार्लियामेंट में शहीद हुए हमारे जवानों के बच्चों को परिवारों को मिले हैं, छब्बीस ग्यारह के परिवारों को मिले हैं, पठानकोट के परिवारों को मिले हैं, तो हम मानव अधिकार को सैल्यूट करेंगे। ये मानव अधिकार संगठन, इनको विदेशों से फंडिंग आती है, ये आतंकवादियों के लिए खड़े होते हैं, उनको फांसी नहीं होनी चाहिए, उनके लिए खड़े होते हैं। और हमारे कई पॉलिटिशियन जज्बातों के जब नारे लगाते हैं रामलीला ग्राउंड के अंदर, कहते हैं वंदे मातरम, भारत माता की जय, शहीद हो जाएंगे देश के लिए, लोकपाल बिल के लिए तिरंगे झंडे हिलाते हैं, तो हम सब इमोशनल होके उनके काफिले में चले जाते हैं। स्टूडेंट भी उसमें होते हैं जेएनयू के सबके।
जी।
और जब भूख लगती है जनाब, जवानों की बात आती है, भूख लगती है, मौत सामने नजर आती है, तो वंदे मातरम करके जूस पी करके एक गांधीवादी नेता को महाराष्ट्र में भेज देते हैं, एक सत्ता संभाल लेते हैं, और उनके रहते हुए जेएनयू के अंदर ये कहते हैं भारत मां तेरे टुकड़े टुकड़े करेंगे, ये कहते हैं घर घर अफजल पैदा करेंगे। इनकी ऐसी की तैसी, ये भारत माता है, ये ये धर्मशाला नहीं है जनाब। कौन लड़ेगा इसके लिए? हम तो लड़ाई हैं, ये पत्रकार साहब है, लड़ते रहेंगे। बाकी लोग कहां हैं? कहां है मानव अधिकार संगठन? कहां है वो पॉलिटिशियन? उनके होते हुए ये कह दिया जाए भारत मां तेरे टुकड़े टुकड़े करेंगे, ये क्या हिंदुस्तान के अंदर एक मजाक है साहब।
जी जी आशुतोष जी,
मनोज जी, मनोज जी, ये मानवाधिकार पे एक लाइन में बताना चाहूंगा। मानवाधिकार का मतलब क्या है? मानव के अधिकार के लिए। और मानव कौन है?
मानव की व्याख्या कौन करेगा? तो मानव वो है जो स्वतंत्रता से अपने लिए भी जिए, समाज के लिए भी जिए और देश के लिए भी जिए, जो इन तीनों के उत्थान के लिए जिए। जो इसके लिए नहीं जी रहा है वो तो दानव है, और जो उसकी वकालत कर रहे हैं वो दानवाधिकार संगठन के लोग हैं।
जी जी राकेश जी।
बिल्कुल सही सही कहा, जिसमें मानवता
नहीं, एक सवाल एक सवाल BITTA जी ने ठीक उठाया ये कि मैंने भी इस तरह की खबर नहीं देखी कि कोई मानवाधिकार संगठन किसी शहीद के परिवार में गया हो।
बिल्कुल सही भाई, मानवाधिकार संगठन का काम केवल आतंकवादियों को संरक्षण देना या देशद्रोह के काम में जो लोग लगे उन्हीं को संरक्षण देने का काम है क्या? समाज में
नहीं, कुछ संगठन ऐसे हैं जो इस कार्य में लगे हैं, सभी नहीं हैं, कुछ संगठन है जो लगे हैं इसमें।
नहीं तो जो लोग ये झंडा उठाते हैं, ज्यादातर लोग जो झंडा उठाते हैं, बात BITTA जी ने बिल्कुल सही कही है, वो फॉरेन फंडिंग मिलता है उस पर काम कर रहे हैं, उसी योजना के अनुसार चलते हैं।
जी
हमें रा, राष्ट्रभक्ति और राष्ट्र उनके लिए कोई मत मायने नहीं है, वो केवल एक एजेंडे सेट करने के लिए और देश में एक नया वातावरण बनाने के लिए खड़े होते हैं। तो ऐसे मानवाधिकार संगठनों को तो मुझे लगता है बैन करना चाहिए।
जी जी हाँ BITTA जी।
तो बिल्कुल
देखो, मैं एक बिल्कुल स्पष्ट बात कहूं, इतने जवान शहीद होते हैं, उनके परिवारों के साथ मैं रहता हूं। कल से आज तक जो शहीद हुए, कहां कहां गांव, हर साल उनके चरणों में मैं जाता हूं परिवारों के साथ। कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, कोई ऐसी एनजीओ, मानवाधिकार संगठन या और, क्या कभी किसी परिवार के लिए मदद के लिए सामने आए? ये तो अब सरकार ने एक शुरुआत की है, एनजीओ को फंडिंग कहां से आती है? हम भी तो चलाते हैं एनजीओ, हम ना लेते, हम जो करते अपनी पॉकेट से करते, दोस्तों में करते, उसको सेवा कहते हैं। ये सेवा नहीं है कि आप एनजीओ बना लो, सरकार से भी पैसा लो, फॉरेन से भी पैसा लो। अरे जो जवान मातृभूमि की रक्षा करते हैं उसके लिए एनजीओ क्या सेवा करते हैं? ये सबसे बड़ा प्रश्न और सबसे बड़ा
नहीं नहीं BITTA जी, आपका अपना अनुभव हो सकता है, लेकिन देश में तमाम संगठन हैं, तमाम लोग हैं जो शहीद परिवारों की मदद करते हैं। ऐसे कई संगठन काम कर रहे हैं, देशभक्त संगठन काम कर रहे हैं। आशुतोष जी, मैं आपसे ये समझना चाहता हूं, 2001 में आतंकवादी हमला हुआ, एक लंबा समय गुजर चुका है, पाकिस्तान बेनकाब हो चुका है। अब ये छदम वाली बात जो राकेश जी ने पहले कही वो अब नहीं है, सीधे सीधे है। और जब से प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनी है, मुंह तोड़ जवाब भी उसे दिया जा रहा है लगातार। क्या अंतर आप देख रहे हैं पिछले बारह तेरह सालों में जो आया है?
देखिए, एक अंतर तो ये है आ, कि हम कार्रवाई करते हैं और खुलकर ये बोलने का दम रखते हैं कि हम कार्रवाई और भी कर सकते हैं। ये एक बड़ी बात होती है, क्योंकि डिप्लोमेसी में कई चीज़ें केवल छिप छिपा कर होती हैं। कई बार ज़रूरत होती है, खासतौर पर जब आपके पड़ोस में पाकिस्तान जैसा देश हो, कि आपको सीना ठोक कर के भी बोलने की जरूरत पड़ेगी। डिप्लोमेटिक लेवल पे मोदी गवर्नमेंट ने बहुत काम किया, जिसके कारण कि आप देख रहे हैं कि आज पाकिस्तान अपने पड़ोस में भी अकेला है।
जी। जी।
ईरान, इराक, अफगानिस्तान सबने उससे हाथ जोड़ लिया कि भाई बिल्कुल अलग थलग है, उसके साथ कोई नहीं खड़ा है कूटनीतिक।
कूटनीतिक मोर्चे पर अलग थलग पड़ा पाकिस्तान।
और इसीलिए आप जो अभी तीन चार दिनों में देख रहे होंगे थोड़ा सा बदलाव, पिछले एक साल में पहले रिश्ते सुधरे और उसके बाद फिर पिछले एक साल में बहुत तीखे हो गए पाकिस्तान के साथ, जिसमें कि पठानकोट अटैक भी हुआ, उरी का अटैक हुआ, सब हुआ।
उरी का है,
अभी दो दिन पहले आईएसआई के नए वहां पर प्रमुख बनाए गए और पहली बार मेरी जानकारी में ऐसे आईएसआई प्रमुख बनाए गए जो खुले तौर पर भारत विरोधी नहीं माने जाते हैं।
जी।
भारत विरोधी नहीं होंगे ये तो पाकिस्तान में मानना संभव नहीं है, लेकिन उस तरीके के नहीं है जैसे अभी तक हुआ करते थे। ये शायद इसलिए हुआ है क्योंकि वो डिप्लोमेटिकली बिल्कुल अलग थलग पड़ा है पाकिस्तान, और अब वो नए तरीके से कुछ तैयारी करना चाह रहा हो।
जी।
रुख बदल गया होगा, मुझे अभी भी भरोसा नहीं है पाकिस्तान पर, सच में बताऊं। लेकिन ये जो बदलाव आया है अभी पाकिस्तान में, ये भी इसी कारण से आया है क्योंकि मोदी गवर्नमेंट ने डिप्लोमेटिकली बिल्कुल अलग थलग कर दिया।
जी।
सर्जिकल अटैक अभी दो महीने पहले उसने पाकिस्तान को ये बताया कि हम ये कर सकते हैं, हमें ज्यादा मत छेड़ो, हम ये कर सकते हैं और इसके बाद भी फिर कुछ और कर सकते हैं, तो भैया आप अपनी सीमा में रहो।
जी। जी। आ, राकेश जी, जो मैंने पाकिस्तान का विषय उठाया, क्योंकि जब आतंकवाद की चर्चा होती है तो पाकिस्तान की चर्चा होना लाजमी है।
बिल्कुल।
कूटनीतिक मोर्चे पे पिछले दो ढाई सालों में हम जो बदलाव देख रहे हैं, पहले की सरकारों ने भी अपने स्तर पे आतंकवाद से लड़ने में, पाकिस्तान पे अंकुश लगाने में अपनी अपनी भूमिका निभाई, लेकिन एक प्रो, हम कहें प्रो एक्टिव तरह से जो मोदी सरकार ने कूटनीतिक मोर्चे पे पाकिस्तान को घेरा है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इस समय जो पाकिस्तान की स्थिति है उसे आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, इस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पाकिस्तान पूरे अलग थलग पड़ गया है। अभी हाल में जो अमेरिकी राष्ट्रपति, उनका नज़रिया भी पाकिस्तान के प्रति कितना नकारात्मक है, इससे उनको समझ में आता है कि भाई अब दाल गलने वाली नहीं है, अब उनको आतंकवाद की फैक्ट्री अपनी बंद करनी पड़ेगी, ऐसा उनको मैसेज दुनिया के सारे देशों से मिल रहा है।
जी।
और एक चीज का बड़ा मैसेज ये मिल रहा है कि जब भारतीय जनता पार्टी की 2001 में वाजपेयी जी की सरकार, जो कि बहुत उदारवादी सरकार थी, पाकिस्तान के प्रति इतनी उदार थी, जब उसने कारगिल में पाकिस्तान को नहीं छोड़ा, तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार का तो संदेश ही बहुत स्पष्ट है वो कहीं भी झुकने वाले नहीं हैं। मुझे लगता है इस मैसेज का पाकिस्तान पर असर है। पाकिस्तान को भी लग रहा है कि भारत पुराना भारत नहीं रहा है, 2001 का भारत अब नहीं रहा है, ये 2016 चल रहा है। अब इसमें पाकिस्तान को नुकसान उठाना पड़ेगा। ये इस प्रकार का संदेश मुझे लगता है पाकिस्तान के रहनुमाओं को लगता है।
जी।
इसीलिए अभी आशुतोष जी ने जो कहा, अब वहां थोड़ा रणनीतिक परिवर्तन हो रहा है, थोड़ा ये दिखाने की कोशिश हो रही है कि हमने अपनी फैक्ट्री में थोड़ा स्विच ऑफ कर रहे हैं, पर वो मानेंगे नहीं। जो राजस्थान पाकिस्तान के बारे में जो एक पूरी दुनिया को पता है कि आतंकवाद जनरेट करने वाली फैक्ट्री है, तो वो थोड़े समय के लिए अपने उत्पादन को रोक सकते हैं, क्योंकि अभी उनको अंतर्राष्ट्रीय रुख समझना है। नए अभी अमेरिकी राष्ट्रपति आए हैं, इसके अलावा भी भारत ने भी जिस तरीके से उन्हें सारे कूटनीतिक मोर्चे पर बेनकाब कर दिया है, तो पाकिस्तान के पास कोई अब अवसर नहीं है।
जी।
मुझे लगता है पाकिस्तान थोड़ा इसीलिए अभी शांत है।
BITTA जी, आतंकवाद और जो कूटनीतिक मोर्चेबंदी है पाकिस्तान के खिलाफ, उसे आप कैसे देख रहे
दो बड़े सीनियर पत्रकार हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी के नहीं, इनकी विचारधारा आजाद है।
हैं? जी।
नरेंद्र मोदी जी के बारे में जिक्र किया, मैं नरेंद्र मोदी जी को बीजेपी का लीडर मैं नहीं मानता हूं। मोदी जी हिंदुस्तान के वो प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने पाकिस्तान को दो दो हाथ करके दिखाए। पहले दुनिया में बताया, पाकिस्तान में जाकर के हमने विरोध किया, आपको नहीं जाना चाहिए था। राष्ट्रपति भवन में शपथ हुई, बहुत बड़ा सवाल था, मोदी जी ने क्या कहा था, ये नवाज शरीफ क्यों आया। हम लोगों ने सवाल जवाब उठाए मीडिया के अंदर, पूरी दुनिया में घूमे, हमने कहा रोज बाहर जाते हैं। आज जाके पता चला कि नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया को बता दिया कि पाकिस्तान एक TERRORIST कंट्री है और पाकिस्तान को अकेला कर दिया। सार्क कमेटी की मीटिंग हुई, श्रीलंका नहीं आया, नेपाल नहीं आया, बांग्लादेश नहीं आया।
जी।
हमारे 18 जवान घात लगा के धोखे से शहीद किए। लोग कहते थे जवाब नहीं, 10 दिन के अंदर सेंटर से खुली छूट थी तभी है ना। पहले तो हमारे जवानों के सिर कटते थे, फायरिंग होती थी, रोक दी जाती थी। अब कहा वहां जाके ठोके और वहां उनके 45 आतंकवादियों को, उनके कैंपों को ढेर कर दिया। उसके बाद 5 जवान शहीद हुए, 15 उनके जवानों के मौत के घाट उठा दिया। आज मैं अभी बॉर्डर एरिया पे होके आया हूं, कुछ समय पहले कश्मीर के अंदर खुली छूट है, जापान जवान कहते हैं एक गोली चलती है तो 100 का जवाब दो। जो हमारे पत्रकार सीनियर भाइयों ने कहा, आज गोली का जवाब गोली दिया जा रहा है। और इसके ऊपर मैं फिर कहूं, वोटबंदी पे एक, नोटबंदी पे एक, बंद पे एक, पर पार्लियामेंट के अंदर हम आतंकवाद के मुद्दे पे एक नहीं है। ये बहुत बड़ा सवाल है।
नहीं, ये सवाल आपका हो सकता है, लेकिन संसद ने हमेशा एकजुटता का संदेश आतंकवाद के खिलाफ दिया है। आशुतोष जी, मैं इसी सवाल को ले लेता हूं जो बार बार बिट्टा जी उठा रहे हैं कि पार्लियामेंट के अंदर एक नहीं होते, लेकिन मैंने जितना भी देखा संसद ने हमेशा एक स्वर में आतंकवाद की निंदा की है। आपका क्या कहना?
जी, मैं इससे सहमत हूं कि जब भी ऐसे मुद्दे आए हैं, हम लोग, मेरे ख्याल से हम लोग एक साथ पार्लियामेंट देखना शुरू किए, सरकार किसी भी दल की रही हो, सांसदों की संख्या किसी भी सरकार की कितनी भी कम रही हो या ज़्यादा रही हो, अल्पमत की रही हो या और इंडिपेंडेंट हो चाहे लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी के हों, आतंकवाद जैसे मुद्दे पर जब भी बात शुरू हुई है संसद में, मैंने कभी दो मत नहीं देखा।
हाँ, चाहे किसी किसी भी किसी भी दल की सरकार रही हो,
लेकिन जैसा बिट्टा जी ने कहा, ये जो दुर्भाग्य है, संसद में हम हमेशा एकजुट होते हैं। ये शायद संसद का ही असर होगा, ये चूंकि यहाँ एक ऐसा वातावरण है तो वो असर होगा कि यहाँ पर एकजुट दिखते हैं, बाहर निकलते ही पता नहीं क्या होता है, कुछ दूसरी हवा लगती है और फिर बिखर जाते हैं।
जी। जी जी हाँ, राकेश जी, आपका क्या?
<coughs> बिल्कुल सही कहा आशुतोष जी ने कि मैंने राजनीतिक दलों में कभी बहुत मतभेद संसद के अंदर नहीं देखे। आतंकवाद के मुद्दे पर बहुत स्ट्रेट लाइन खींचती है और लगता है कि यह भारत एक है, पर बाहर संसद के गलियारे के बाहर आते ही उन्हें वोट दिखाई देने लगता है। तो मुझे लगता है वहां उनकी धारणा बदल जाती है। बिट्टा जी का दर्द है, वो शायद ये नहीं बता रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि संसद में राजनीतिक दल एक नहीं है। संसद में तो एक दिखते हैं, रेजोल्यूशन में एक दिखते हैं, आतंकवाद के खिलाफ
नहीं, अब जैसे भगवंत मान का सवाल उठाया, बिट्टा जी ने सवाल उठाया भगवंत मान वाला कि उन्होंने वीडियो बनाई, संसद ने उसे संज्ञान लिया।
हाँ लिया, कार्रवाई की, और जितना एक माननीय सांसद के खिलाफ हो सकता था वो किया भी।
जी
मुझे लगता है बड़ा स्टेप है, क्योंकि सांसद चुनकर आते हैं, उनकी भी अपनी एक मर्यादा होती है, उनको भी अपने एक दायरे में एक संसद की जो शपथ लेते हैं उस दायरे में उनको रहना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद इसकी चिंता नहीं की कि माननीय सांसद, संसद ने कार्रवाई की है, लोकसभा अध्यक्ष ने उसके खिलाफ स्ट्रक्चर पास किया।
जी जी
मुझे लगता है एक बड़ा स्टेप है। पर इसमें देखने की बात यह कि भाई आतंकवाद के मुद्दे पर बाहर अब चूंकि राजनीतिक दल हैं, वोट भी चाहिए, तो बिट्टा जी का मुझे लगता है कहना यह है कि वो बाहर जाकर के जो स्वर सुनाई देते हैं उसमें
नहीं, बिट्टा जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
मैं बात कहूं, इन्होंने शपथ की बात की, मंत्री जी हों, प्रधानमंत्री जी हों, राष्ट्रपति जी हों, एमपी हों, शपथ लेते हैं, हम हर चीज को गोपनीय रखेंगे, ओके।
ये पहली बार अपनी जिंदगी में देखा, शायद बचपन में लाल बहादुर शास्त्री जी, सरदार पटेल जी को मैंने उनके विचारों को सुना होगा, पढ़ा होगा। नोटबंदी का मामला आया, किसी को खबर तक नहीं। इसको कहते हैं गोपनीय, इसको कहते हैं बिल्कुल अंदर उस चीज को रखा। ये आप कह रहे हैं कि भगवंत मान की बात, उसको सजा, कौन सी सजा मिली उसको? क्या सीखा हमने उससे? संसद भवन है, संसद भवन में हमला हुआ है, आप बार बार जो उसको निकाल करके बाहर करो मेंबरशिप से, मेंबर पार्लियामेंट की। सवाल इतना बड़ा, इतना बड़ा हमला हो जाए, लोकतंत्र पे हमला हो जाए और उसके बाद लिखा पढ़ी में काम चल रहा है जैसे कोर्ट कचहरी, ऐसा साहब नहीं होता।
नहीं, नहीं बेटा जी, संसद की अपनी मर्यादा है।
तो मर्यादा तो कोर्ट की भी है जनाब, मर्यादा तो कोर्ट की भी है।
आशुतोष जी, आशुतोष जी, नोटबंदी का BITTA जी ने एक सवाल उठाया है। एक पहलू और महत्वपूर्ण है नोटबंदी से ही और आतंकवाद पे हम चर्चा कर रहे हैं। जो नोटबंदी का फैसला, पांच सौ हजार रुपए के जो पुराने नोट बंद किए गए, माना यह जा रहा है कि इसकी सबसे बड़ी चोट आतंकवाद, भ्रष्टाचार, काला धन, फेक करेंसी, ड्रग्स, इस सब पे तगड़े करके हुई है। क्या कहना है?
हाँ, नहीं, ये जो आपने बात कही, मंशा सरकार की यही थी। ये जो लागू किया गया उसकी मुख्य मंशा ये थी कि काला धन, चूंकि काला धन एक ऐसा मुद्दा है जो आपको याद होगा कि 2014 के इलेक्शन का मुद्दा था जिस पर मोदी गवर्नमेंट जनमत लेकर आई थी, तो उस पर तो करना ही था।
जी,
और काला धन पे मुझे लगता है कि कुछ न कुछ असर होगा। अब एग्जैक्टली देखना पड़ेगा जब तक ये खत्म होता है, कितने पैसे आते हैं।
नहीं, असर तो देखने को मिल, असर देखने को मिल रहा है कि आ, आ, कश्मीर आ, कश्मीर घाटी में हवाला का ट्रांजैक्शन बंद हो गया, नक्सलियों के पैसे बर्बाद हो गए
वो वो मिल रहा है कि लोगों वो, लेकिन लेकिन अब वो हो गए। मुझे हमें अभी थोड़ा सा और इस पर रुकना होगा। अगर एज ए जर्नलिस्ट अगर हम इस पर बिल्कुल निष्पक्ष विवेचना करना चाहें तो मुझे लगता है थोड़ा सा एक आध महीने और रुककर इस पर स्पष्ट विवेचना होगी। फिलहाल जो आपने बात कही, असर शुरू हुआ है। कई जगहों पर हवाला के कारोबार बंद हो गए हैं और हवाला के कारोबार बंद होंगे तो सबसे प्रभावित वही होंगे, नक्सली, आतंकवादी, चूंकि उनके सारे पैसे ऐसे ही आते हैं।
जी, आतंकवादी।
लेकिन ये भी साथ में देखना होगा कि क्या उनकी गतिविधियां पूरी रुक गई? नहीं रुकी। कई जगहों पर गतिविधियां चल रही हैं, तो कहीं न कहीं समाज के हिस्से से मदद मिल रही है। तो ये देखने के लिए कि पूरा कितना प्रभाव पड़ा, हमें लगता है एक आध महीने और रुकना पड़ेगा, लेकिन ये असर हुआ है।
जी
मैं ए, एक सवाल इनका जवाब देना चाहता हूं।
जी जी
इसको कहते हैं इकोनॉमिक टेररिज्म। बारह हजार करोड़ नक्सलाइटों का, जो हमारे रोज सत्तर सत्तर जवान एक ही ब्लास्ट में शहीद करते थे, बारह हजार करोड़ नष्ट हुआ है। कश्मीर बंद था कई महीनों से, पत्थर चलते थे हमारे जवानों पे, पत्थर चलने बंद हो गए और कश्मीर जनाब खुल गया।
जी,
ये सबसे बड़ा इकोनॉमिक टेररिज्म था नोटबंदी का। अरे नोटबंदी कोई छोटा सा मामला नहीं है जनाब।
हमारे जवान, हमें भी दुख आता है, हमारे परिवार के लोग भी आज नोटबंदी को लेके हम भी दुखी हैं, खुला खर्च करते थे, आज नहीं कर पाते। जब माएँ बहनें सड़कों पे देखते हैं, हमारी आंखों पे भी पीड़ा होती, आंखों में आंसू आते हैं। हम वीआईपी लोग मंदिरों में हर जगह पे वोट डालने जाते, वीआईपी की तरह जाते हैं, हमें भी आज पीड़ा होती है, पर मातृभूमि के आंसू निकलते हैं, जवानों पे गोलियां चलती हैं, जवानों पे पत्थर फेंके जाते हैं मातृभूमि की रक्षा के लिए, उसकी पीड़ा हम सबको नहीं है। नोटबंदी के ऊपर मैं फिर कहूं, ये इकोनॉमिक टेररिज्म है, इतना बड़ा स्टेप उठाया है, सबसे बड़ी आने वाले टाइम पे आतंकवाद को इसकी लगाम लगी है और आगे लगेगी।
राकेश जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब 8 नवंबर को यह ऐलान किया था तो उसमें उन्होंने ये बात कही थी। मैंने ये सवाल इसलिए चर्चा में लाया कि हम आतंकवाद पे चर्चा कर रहे हैं और जब नोटबंदी का ऐलान उन्होंने किया था तो उसमें एक बहुत बड़ा कारण यह भी था कि आतंकवाद पे अंकुश लगेगा, नक्सलवाद पे अंकुश लगेगा, जो सीमा पार से मादक पदार्थों की तस्करी होती है, ड्रग्स की तस्करी होती है, उस पर अंकुश लगेगा, आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगेगा।
देखिए देखिए क्या है, कैश इकोनॉमी विकृति को जन्म देती है, क्योंकि कैश इकोनॉमी भारत में 70-80% कैश इकोनॉमी का खेल है। तो कैश इकोनॉमी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रोकने की कोशिश की है और कैश इकोनॉमी से ही मदद हो रही है आतंकवादियों की, चाहे नक्सलाइट की, चाहे जम्मू कश्मीर, क्योंकि उसका ट्रांजैक्शन कहीं भी पकड़ में नहीं आ रहा है, हवाला के थ्रू पैसा जा रहा है, तो उन लोगों की मदद हो रही है, उनके पास हथियार पहुंच रहे हैं भाई, कहीं ना कहीं है ना
नहीं, ये, ये खबर आती थी कश्मीर में बच्चों को पत्थर फेंकने के लिए सेना पे दिहाड़ी पर रखा जाता है।
पैसे नहीं। हाँ। लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने जो कैशलेस सोसाइटी बनाने का जो संकल्प लिया है, उसमें मुझे लगता है सबसे बड़ा अटैक तो आतंकवाद पर ही होगा।
जी,
और आतंकवाद पोषित और पुष्पित किससे हो रहा है? पैसे से। जब पैसे का ट्रांजैक्शन नहीं होगा, पैसा जाएगा ही नहीं, तो ठीक है हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, लेकिन कुछ तो कमी आएगी। अब ये देखना पड़ेगा कि नक्सलाइट आंदोलनकारी या और सेपरेटिस्ट मूवमेंट किस प्रकार से अपनी रणनीति को बदलते हैं, क्योंकि बगैर इकोनॉमी के तो वो नहीं चल पाएंगे, चाहे आज नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे अपना जम्मू कश्मीर हो, चाहे नक्सलाइट हो, इनको कहीं ना कहीं से पैसा मिल रहा है, पैसे से हथियार आ रहे हैं, सारी चीजें है ना, और फेक करेंसी, तो ये सब चीजें रुकेंगी।
फेक करेंसी बहुत बड़ा कारण था इसमें।
लेकिन इसका रिजल्ट अभी तत्काल आप एक महीने में देखना चाहें नहीं दिखेगा, इसके लिए लॉन्ग टर्म और लॉन्ग टर्म में इसका रिजल्ट आएगा। पर मुझे ये विश्वास है कि जब कैश इकोनॉमी कम पड़ेगी तो मुझे लगता है उस पर इम्पैक्ट आएगा। बस अब देखना यह है कि वो आतंक फैलाने वाले जो ताने वाने को अभी इंडिया में चला रहे हैं, वो अपना रिसोर्स कहां से लेते हैं, क्योंकि अब डिजिटल फॉर्म में तो उनके पास पैसा नहीं जाएगा, क्योंकि ट्रांजैक्शन पकड़ में आएगा। तो मुझे लगता है इस, इस रूट्स को देखना पड़ेगा कि वो नया फॉर्म क्या तैयार करते हैं और कहां से उनको मदद मिलती है। मुझे लगता है इसमें बहुत बड़ा।
चलिए, आप तीनों ने इस कार्यक्रम में आतंकवाद पे गहन चर्चा हमारे साथ की, आप तीनों का ही शुक्रिया। तो इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।